नहीं आदर्श, चुनौती तो विपक्ष की भी है। जैसे कि कांग्रेस में अभी हमने देखा था कि बयान आने लग गए कि हमने इतनी सीटें जीत ली तो अब हमारा चेहरा होना चाहिए विधानसभा के लिए, तो उसको राहुल गांधी ने समय रहते उसको शांत कर दिया। कांग्रेस में एटलीस्ट अब ये रियलाइजेशन है, खास करके अगर राहुल गांधी की हम बात करें तो maharashtra में उनको ये पता है कि उद्धव ठाकरे को अगर सामने रख के वो लड़ेंगे, क्योंकि उद्धव ठाकरे ने तो अपना पहले डिक्लेयर कर दिया है कि वो चेहरा रहेंगे विपक्ष का वहाँ पे जब जब भी विधानसभा चुनाव होंगे, और कांग्रेस उससे लड़ने के मूड में अभी फिलहाल नहीं दिख रही है।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ के लोगों को एक अभी लोकसभा का जो रिजल्ट आया है उन लोगों ने एक मैसेज पहले ही दे दिया है कि वो असली एनसीपी, नकली एनसीपी, असली शिवसेना, नकली शिवसेना में चुनाव करना है, और उन्होंने ये बता दिया है कि वो किसको असली समझते हैं।
हम्म।
और कांग्रेस का भी अपने परफॉर्मेंस में हमने काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखी है। तो इस तब चुनाव में, विधानसभा चुनाव में अभी समय भी है, अगर मुझे नहीं लग रहा है कि सीटों के बंटवारे को लेके भी कोई बहुत ज़्यादा समस्या आने वाली है। एडजस्टमेंट दोनों ने, दोनों तरफ से हमने देखा था कि लोकसभा के टाइम में भी हुई थी, तो वो विधानसभा में भी होगी। और BJP की तो वहाँ चुनौती है, तो कांग्रेस उसको आ, मतलब किसी तरह से अपना जो पक्ष है उसको अंडरमाइन नहीं करेगी, अपनी तरफ को कोई भी बयानबाजी को बढ़ावा देके या गुटबाजी को बढ़ावा देके। झारखंड में जैसा आपने कहा वहाँ पे कोई बहुत बड़ी चुनौती है सच नहीं है।
हम्म।
कांग्रेस और जेएमएम का अच्छा खासा चल रहा है गठबंधन, उनके बीच में कोई झगड़ा नहीं है, कोई सीटों को लेकर लड़ाई नहीं है।
हम्म।
और झारखंड का जहाँ तक सवाल है वहाँ ट्राइबल वोट बहुत इंपॉर्टेंट है, और ट्राइबल चेहरे के रूप में अभी भी वहाँ सोरेन फैमिली को वो अपना असली नेता उन्हीं को मानते हैं, चाहे BJP उनके खिलाफ कितना भी आ, कोई कैंपेन क्यों ना कर ले, भ्रष्टाचार का उनके ऊपर आरोप टिकता नहीं है, ये हमने देखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा, BJP के पास अपना ट्राइबल चेहरा कोई खास नहीं है। बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा ये दोनों हैं, लेकिन मरांडी जी का थोड़ा बैकग्राउंड ऐसा रहा है कि लोग वहाँ घबराते हैं। मरांडी जी जब वो मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने एक ऐसी डोमिसाइल पॉलिसी अनाउंस कर दी थी जिससे कि नॉन ट्राइबल्स के बीच में बहुत ज़्यादा असंतोष हो गया था, झारखंड उस वक्त जलने लग गया था। तो जो नॉन ट्राइबल कोर वोटर है BJP का, वो मरांडी के नाम से डरता है और वो नहीं कभी चाहेगा कि उस तरह की पॉलिसीज BJP की सरकार कभी बने भी तो वो आ, मतलब लेके आए।
हम्म। हम्म।
अर्जुन मुंडा का थोड़ा सा अभी डाउन पे है, वो खुद अपनी सीट हार गए, तो आ, वैसे भी वो बहुत ज़्यादा होल्ड उनका वहाँ के ट्राइबल उस पर था नहीं।
हम्म। हम्म।
तो झारखंड में भी कांग्रेस जेएमएम का सही चल रहा है, आपस की उनकी अंडरस्टैंडिंग भी अच्छी है।
हम्म।
हरियाणा में कांग्रेस का तो खैर अपना परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है लोकसभा में, तो वहाँ पे कोई बहुत बड़ा चैलेंज लग नहीं रहा है। हुड्डा जी को जिस तरह से कांग्रेस ने सारी कमान अब दे रखी है, जैसे जब किरण चौधरी ने छोड़ा तो उनको कोई मनाने की, कोई रोकने की कोशिश नहीं हुई, और वो जिस खेमे से आती हैं, वो शैलजा कुमारी शैलजा के खेमे से आती हैं, तो कांग्रेस ने मैसेज क्लियर कर दिया है कि हुड्डा जी वहाँ पे प्रीडोमिनेंटली रहेंगे, लीडर रहेंगे और बाकी सबको उनके अंडर में रहना पड़ेगा।
हाँ। हम्म।
तो BJP ने अपनी चुनौती को देखा, खट्टर जी को हटाया।
तो BJP तो ऑलरेडी वहाँ पे शेकी ग्राउंड पे दिख रही है और जेजेपी ने जो पिछली बार बहुत अच्छे खासे वोट लेके आ गई थी, इस समय जेजेपी का भी बहुत ज़्यादा लग नहीं रहा है कि होगा, या होगा भी तो वो अभी फ़िलहाल कांग्रेस के फेवर में है।
हम्म। हाँ।
तो BJP के लिए, कांग्रेस के लिए वहाँ भी सिचुएशन अच्छी है और BJP की चुनौती बड़ी है। तो अभी इन तीनों राज्यों में तो ले दे के BJP थोड़ा, अभी टाइम बहुत है, कहना बहुत अर्ली होगा, लेकिन BJP को थोड़ा ज़्यादा कठिन लग रहा है कि समय आने वाला है।
हम्म।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।